हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good morning to all the students. जैसे कि आपको पता है कि हम November महीने के topic wise current affair start कर चुके हैं और आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन क्या है? International Affairs. तो जो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स होंगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल डील्स होंगी, तो वो इसके अंदर हम कवर करेंगे जो November में साइन हुई हैं या November में वो रिपोर्ट्स रिलीज हुई हैं। तो ध्यान से वीडियो को लास्ट तक जो है वो सुनना है और ध्यान से उसको पढ़ना है। लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को अपने गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाएं और इसको डाउनलोड करें। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करना है। आप एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो बाय कर सकते हैं, दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। एक बार मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको मिलेगा? आपको मिलेंगे daily current affair. Daily current affair में दोस्तों तीन सेक्शंस होंगे, एक में डिटेल करंट अफेयर होंगे, एक में question and answer format current affairs होंगे जो कि आपको ई बुक की मदद से मिलेंगे, और एक होगा क्विज जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसे ही वीकली सेक्शन तैयार किया गया जिसमें आपको दो पीडीएफ्स मिलेंगे, जिसमें एक डिटेल करंट अफेयर की होगी, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा, लेकिन एक क्विज होगा जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन। इसमें चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी जो कि अलग-अलग तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जैसे कि स्टडी पीडीएफ है, ये डिटेल करंट अफेयर है जिसमें आपको थ्योरेटिकल करंट अफेयर मिल जाएगा। एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में जितने भी करंट अफेयर डिटेल में मिलेंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में इसमें मिल जाएंगे, तो प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हो। बेस्ट हंड्रेड current affairs भी आपको दिए जाएंगे जो कि उस महीने के बेस्ट current affairs होंगे, उसमें हंड्रेड करंट अफेयर जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिए जाएंगे। एक पॉकेट पीडीएफ होगी, मतलब जल्दी जल्दी में करंट अफेयर्स को रिवाइज करने के लिए दो लाइन में, तीन लाइन में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज करंट अफेयर। हम बीस बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग-अलग पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स को रिवाइज करना चाहते हैं, जैसे कि आप इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करना चाहते हैं, अवार्ड्स को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इस पीडीएफ के थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट है, बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको तीन अलग चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड डिटेल करंट अफेयर, उसी से related question and answer format current affair आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, और बैंकिंग एंड इकोनॉमी का क्विज भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हर महीने हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर। और अगर जितना भी करंट अफेयर अभी तक हो चुका है, जैसे मान लो आपका एग्जाम जो है वो थर्टीएथ ऑफ मे को है, तो उनतीस मई तक जितना भी करंट अफेयर हो चुका है वो सारा का सारा एक ही पीडीएफ से रिवाइज करने के लिए उसी साल का आप एग्जाम पीडीएफ का यूज कर सकते हैं। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे दिया जाएगा। इसमें आपको दो चीजें मिलेंगी, एक तो डिटेल, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बनाए जा सकते हैं।
और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी का करंट अफेयर भी अलग से प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग अलग नहीं, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगी। सिर्फ आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करें। उसके बाद जो है वो आप टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो, वो मिलेगा आपको अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ए एस एच वन जीरो का। लेकिन किसी भी तरह की क्वेरी है तो इस ईमेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं, इस नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं नवंबर महीने के टॉपिक वाइज करंट अफेयर और आज का हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है International Affairs, जिसमें पहला क्वेश्चन है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि वो बहुत बड़ा रोल निभाने वाले हैं, जो कि सी ओ पी ट्वेंटी सेवन हुई है United Nation Framework Convention on Climate Change, जो कि शर्म अल शेख में हो चुकी है। बेसिकली नवंबर महीने का करंट अफेयर तो उस टाइम पे नहीं हुई थी, लेकिन ये हो चुकी है शर्म अल शेख में। कहाँ पे स्थित है? ये इजिप्ट में स्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट है सी ओ पी ट्वेंटी सेवन के माध्यम से अगर आप इसको देखोगे तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने बहुत बड़ा रोल निभाने की बात कही है सी ओ पी ट्वेंटी सेवन में, जो कि कहाँ पे हुई? शर्म अल शेख इजिप्ट के अंदर। और इसकी डायरेक्टर कौन है? डॉक्टर नगोजी। ये आपने याद रखना है, वैसे तो ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है। Ngozi Okonjo, doctor Ngozi Okonjo Iweala director general हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की। उन्होंने अटेंड की वर्ल्ड लीडर समिट को। और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी एक रिपोर्ट जारी की है, वर्ल्ड ट्रेड रिपोर्ट दो हज़ार बाईस, जिसका नाम क्या था? Climate change and international trade, and ये भी रिलीज की गई है सी ओ पी ट्वेंटी सेवन में। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम बताना है जिसने एक रिपोर्ट रिलीज की है अडेप्टेशन गैप रिपोर्ट दो हज़ार बाईस, जिसका कैप्शन क्या है? टू लिटिल टू स्लो। मतलब इतना कम पैसा अगर हम खर्च करेंगे अडेप्टेशन के ऊपर तो बिल्कुल भी वर्थ नहीं है, उससे कोई फायदा नहीं होने वाला। तो climate adaptation failure puts the world at risk, और पूरा वर्ल्ड जो है वो पूरा रिस्क पे आ चुका है, क्योंकि क्लाइमेट जो है वो लगातार चेंज होता जा रहा है। तो अगर हमने उसको नहीं संभाला तो बहुत ही चीज़ें हाथ से निकल जाएंगी। और इसका ये भी कहना है कि adaptation efforts by nations are not consistent with the climate risk. जितने क्लाइमेट रिस्क आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग जितना पैसा खर्च कर रहे हैं वो वर्थ नहीं है। और ये रिपोर्ट स्पेशली रिलीज की है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की तरफ से। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सेकंड होगा। तो इस अडेप्टेशन रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो एनुअल हमें पैसा चाहिए वो एक सौ साठ से लेकर तीन सौ चालीस बिलियन डॉलर तक चाहिए, कंट्री टू कंट्री वेरी करता है, दो हज़ार तीस तक हर साल इतना पैसा चाहिए। और तीन सौ पंद्रह से लेकर पाँच सौ पैंसठ बिलियन डॉलर तक चाहिए दो हज़ार पचास तक। तो बहुत बड़ी अमाउंट है किसी भी कंट्री के लिए खर्च करने के लिए। तो अडेप्टेशन को दो हज़ार तीस तक हर साल ऑन एन एवरेज तीन सौ चालीस बिलियन डॉलर तो चाहिए ही चाहिए। लेकिन अभी जो कंट्रीज हैं वो सिर्फ वन टेंथ पैसा ही जो है वो इसका खर्च कर रही हैं, जो कि बिल्कुल भी वर्थ नहीं है। हमें और पैसा जो है वो खर्च करना होगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
कौन सी बात इसमें सही है? अगर हम यूएस न्यूज़ और वर्ल्ड रिपोर्ट की जो रैंकिंग है वो रिलीज्ड देखें नवंबर 2022 में जो हुई है, तो एक बार पढ़ लेते हैं इन स्टेटमेंट्स को, लेकिन आपने याद रखना है ये रैंकिंग है बेस्ट कंट्रीज 2022 की रैंकिंग और ये सेवन टाइम जो है वो पब्लिश कर रहा है US news and world report. तो एक बार देख लेते हैं इस रैंकिंग के अकॉर्डिंग जो बेस्ट कंट्रीज हैं इंडिया का रैंक उसमें थर्टी फर्स्ट है 85 कंट्रीज में से। तो इसका मतलब ये बात तो बिल्कुल सही है, इंडिया का रैंक जो है वो थर्टी फर्स्ट है। कौन सी कंट्री टॉप पे बता रहे हैं? फ्रांस टॉप पे, ये गलत है। स्विट्जरलैंड जो है वो इसमें टॉप पे है, इसमें सेकंड रैंक जो है वो जर्मनी का है और तीसरा स्थान जो है वो इसमें कनाडा का है। ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। इंडिया ने एक लिस्ट के अंदर टॉप किया, India has top the list of nations with the cheapest manufacturing cost by the global under open for business of ranking of 2022 best countries ranking. तो एक कैटेगरी है जिसका नाम है open for business sub ranking 2022, इसी के अंदर तो उसमें मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट सबसे कम जो है वो कहाँ पे है? इंडिया में, जिसके कारण आप जो है वो बहुत ही सस्ती चीज़ें जो है बना सकते हो। ये बात बिल्कुल सही है, सी स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। तो करेक्ट पूछा था तो आंसर होगा ओनली ए एंड सी, तो चार जो है वो इसका आंसर होगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट है जिसका नाम है climate and development and agenda for action. तो उन्होंने बताया है कि अगर हम ऑन एन एवरेज 1.4% जीडीपी का हर साल खर्च करते हैं कार्बन एमिशन को कम करने के लिए, खास करके डेवलपिंग नेशंस, तो 70% तक हम टारगेट अचीव कर लेंगे और हम रेजिलियंस बना सकते हैं इस चीज़ को लेके कि क्लाइमेट जो है वो जितना चेंज हो रहा है उसके हम आदी हो सकते हैं, और ये चीज़ जो है वो अचीव की जा सकती है 2050 तक। तो आंसर क्या होगा? सेकंड होगा। मतलब अगर कोई कंट्री ऑन एन एवरेज जो डेवलपिंग है 1.4% अपनी जीडीपी का खर्च करती है कार्बन एमिशन को कम करने के लिए, तो 70% टारगेट जो हैं वो क्लाइमेट को लेके अचीव किए जा सकते हैं 2050 तक। तो ये एक आइडिया जो है इस रिपोर्ट के अंदर दिया गया जिसका नाम है climate and development and agenda for action. और एक एनालिसिस भी इसमें दिया गया है कि खास करके जो ग्रीन हाउस गैसेज है उसके ऊपर काबू पाना ज़रूरी है, और इसमें 20 कंट्रीज को स्पेशली कहा गया है कि अगर आप global green house gases emission को कंट्रोल कर लें तो आपका जो एनवायरनमेंट है बहुत ही अच्छा हो सकता है, आप अपने टारगेट्स को बहुत ही जल्दी अचीव कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने एक रिपोर्ट रिलीज की है, बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, state of food and agriculture, जिसको सोफा रिपोर्ट बोला जाता है, leveraging agricultural automation for transforming agri food system. तो एग्रीकल्चर को टेक्नोलॉजी के अंदर यहाँ पे बात की गई है कि किस तरह से चेंज किया जा रहा है और किस तरह से एग्री फूड सिस्टम के अंदर हम ऑटोमेशन लेके आ रहे हैं और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने की बात कर रहे हैं। और नाम से पता लग रहा है फूड एंड एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, तो ये रिपोर्ट किसने रिलीज की है? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? चार होगा।
तो इस रिपोर्ट का नाम याद रखना है क्योंकि ये सोफा रिपोर्ट जो है one of the Food and Agriculture Organisation की मेजर एनुअल फ्लैगशिप पब्लिकेशन है, जिसका मेन मकसद यही है कि साइंस बेस्ड असेसमेंट जो है वो लगाई जा सके फूड एंड एग्रीकल्चर के अंदर। और इस रिपोर्ट के अंदर टोटल सताईस केस स्टडीज़ जो हैं वो अलग अलग टेक्नोलॉजी को लेके पूरे वर्ल्ड को बताई गई हैं और सताईस में दस जो हैं वो प्रॉफिटेबल भी सामने आई हैं, मतलब दस केस स्टडीज़ ऐसी हैं जिसमें प्रॉफिटेबल रिजल्ट जो है वो हमारे पास सामने आए हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Name the world first one dose drug that has been approved by the European Union to protect babies against respiratory syncytial virus. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक वन डोज ड्रग जो है वो सामने आई है जो कि लाइक बच्चों को जो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जो रेस्पिरेटरी डिजीजेस होती हैं तो वो ठीक हो सकती हैं। और ये वायरस या ये डिजीज़ से जो आप कह सकते हो कि हमने ड्रग बनाई है निपटने के लिए, उसका नाम है निरसेविमैब। आंसर क्या होगा इसका? एक होगा। तो यूरोपियन यूनियन ने ऑथराइज कर दिया है एक लैब डेवलप्ड एंटीबॉडी जिसका नाम है निरसेविमैब, वर्ल्ड की फर्स्ट वन डोज ड्रग है जो कि एस्ट्राजेनेका और सनोफी ने इसको बनाया है ताकि बेबीज को प्रोटेक्ट किया जा सके रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरस से, जो कि एक बहुत ही कंटेजियस, बहुत ही खतरनाक एक बीमारी है जो कि इन्फेक्शन होती होती है बच्चों को जो दो साल के बच्चे हैं या उससे कम हैं। और ये रेस्पिरेटरी सिंसिशियल वायरस जो है वो इम्यूनाइजेशन प्रोवाइड करेगी आपको, वो जनरली न्यूबॉर्न बेबीज़ के अंदर होती है और ताकि बच्चे जो है वो चाहे वो हेल्दी हों उनके अंदर भी हो जाती है या फिर प्री मेच्योर हो जाए उनमें हो जाती है या कोई स्पेशल मेडिकल इश्यूज हो उनमें हो जाती है। लेकिन ये एक बॉडी के अंदर पैसिव इम्यूनाइजेशन जो है वो पैदा करती है, तो मतलब डरने वाली कोई बात नहीं है, लेकिन फिर भी इसमें आ, सारे बच्चे जो है वो जनरली एक बार आते ही आते हैं दो साल से कम कम, तो उसके लिए एक वन डोज ड्रग जो है वो तैयार की गई है जिसका नाम है निरसेविमैब। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने एक रिपोर्ट रिलीज की है जिसका नाम है how just transition can deliver the Paris Agreement with the key finding that nations that fail to recognise the opportunities given by green revolution faced increased social inequality, civil unrest and less competitive economy. अब इसका मतलब क्या है कि एक रिपोर्ट रिलीज की गई है जिसका नाम है how just transition can deliver the Paris Agreement, और उन्होंने ये बताया कि जो कंट्रीज ग्रीन रेवोल्यूशन की अपॉर्चुनिटी को नहीं समझ पाए हैं, उसमें फेल हो गए हैं, उन कंट्रीज में सोशल इनइक्वालिटी देखने को मिली है, सिविल अनरेस्ट लोगों में झगड़ा देखने को मिला है और बहुत ही कम कॉम्पिटिटिव इकॉनमी जो है वो रह चुकी है। और ये रिपोर्ट जो बनाई है वो United Nation Development Programme UNDP की तरफ से बनाई गई है।
और स्पेशली इसने पेरिस एग्रीमेंट का जिक्र किया है कि अगर पेरिस एग्रीमेंट के टारगेट्स को हम लेके चलते हैं तब भी हम कंट्री को अलग अलग तरीके से बचा सकते हैं। अगर हम नेट ज़ीरो एमिशन के ऊपर जा रहे हैं, नेट ज़ीरो एमिशन करना चाहते हैं, जैसे कि इंडिया ने कहा है कि हम 2070 तक नेट ज़ीरो एमिशन के ऊपर आ जाएंगे। और जस्ट ट्रांजिशन, इसमें एक वर्ड जो है वो यूज़ किया गया है, इसका मतलब है कि पेरिस एग्रीमेंट की जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसको फुलफिल करना, क्लाइमेट टारगेट्स को अचीव करना और सस्टेनेबल इकॉनमी बन जाना। और इसमें अगर एक्सपोर्ट भी देखें, वो भी जो है वो किसी कंट्री के अंदर अगर बढ़ जाते हैं तो भी उसमें एक चीज़ सामने आ सकती है कि उसमें उसके ऊपर बहुत सी कंट्रीज डिपेंड हो सकती हैं। तो इसका मतलब क्या होगा कि अगर उस कंट्री के अंदर कोई खतरा आता है तो कल को और कंट्रीज़ के अंदर भी जो है वो खतरा पैदा होगा। तो इसलिए गवर्नमेंट को अपने प्लान जो है वो बनाने होंगे, खास करके जो नेशनल डिटरमिनेंट प्लान्स हैं या एनडीसी हैं, जिसको नेशनल डिटरमिनेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस कहते हैं, शॉर्ट टर्म गोल्स जो हैं वो बनाने होंगे, लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजीज बनानी होंगी ताकि हम नेट जीरो एमिशन के ऊपर पहुंच सकें। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, कौन से पॉइंट इसमें से सही हैं? अगर क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग देखें 2030 की, जो कि क्वाकेरली सीमेंट्स की तरफ से रिलीज की गई है नवंबर 2022 में, तो अगर पढ़ लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। 19 यूनिवर्सिटीज़, 19 यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो इंडिया में से ली गई हैं टॉप 200 यूनिवर्सिटीज़ में से। अगर हम fifteenth edition QS Asia university ranking देखें तो सबसे पहली बात इसमें एशिया की यूनिवर्सिटीज़ शामिल की गई हैं। टोटल 760, 760 एशियन यूनिवर्सिटीज़ इस रैंकिंग के अंदर शामिल की गई हैं और ये फिफ्टींथ एडिशन है, ये याद रखना है। और 19 इंडियन यूनिवर्सिटीज़ में शामिल है, जिसमें इंडिया में से टॉप कौन सी करती है? आईआईटी बॉम्बे, बिल्कुल सही है। आईआईटी बॉम्बे का ग्लोबल रैंक 40 है। फिर आता है आईआईटी दिल्ली, इसका ग्लोबल रैंक 46 है। फिर आता है Indian Institute of Science Bengaluru, इसका 52 है। ये टॉप 3 यूनिवर्सिटीज़ हैं पूरे इंडिया की जो कि टॉप 200 में शामिल तो हैं क्योंकि टोटल 19 यूनिवर्सिटी शामिल हैं, लेकिन ये टॉप 3 हैं पूरे इंडिया के अंदर। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और पेकिंग यूनिवर्सिटी बीजिंग जो चाइना के अंदर है वो इस रैंकिंग के अंदर टॉप करती है। दूसरा स्थान है इसमें नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर, जबकि नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर पिछली 4 रैंकिंग में पहले स्थान पे थी, लेकिन अब वो खिसक के दूसरे स्थान पे आ चुकी है। तो ये बात भी बिल्कुल सही है, इसका मतलब तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं। और साथ ही साथ याद रखना है चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी जो है वो यंगेस्ट यूनिवर्सिटी है जो टॉप 200 यूनिवर्सिटीज़ में शामिल है इंडिया में से। तो इसका मतलब ऑल 1 2 3 स्टेटमेंट जो है वो क्या होगी, करेक्ट होगी। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, कौन से पॉइंट सही हैं अगर वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट 2022 के कॉन्फ्रेंस देखें जो कि नवंबर 2022 में हुई है। तो ये है वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट। तो एक तो Ministry of Tourism Government of India की तरफ से इसमें पार्टिसिपेशन दी गई वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट में, जो कि one of the largest international travel exhibition है। कहाँ पे हुई है इस बार? लंदन के अंदर हुई है, यूनाइटेड किंगडम में हुई है। तो ये बात तो बिल्कुल सही है, आपने होस्टिंग कंट्री जो है वो जरूर याद रखना है। और ये 7 से लेकर 9 नवंबर के बीच में हुई। इसका थीम क्या था वर्ल्ड ट्रेवल मार्केट का? The future of the travel starts now, future of the travel starts now. ये बात भी यहाँ पे बिल्कुल सही है।
तो इसमें एक बात आपने और देखनी है, तमिलनाडु का टूरिज्म स्ट्रीट टूरिज्म प्रोजेक्ट, लेकिन आपने याद रखना है स्ट्रीट टूरिज्म प्रोजेक्ट जो है वो बेसिकली तमिलनाडु का नहीं है, ये केरला का है। यहीं से स्टेटमेंट गलत हो जाती है। तो केरला टूरिज्म का स्ट्रीट टूरिज्म प्रोजेक्ट जो है वो prestigious responsible tourism global award जीतता है इस वर्ल्ड ट्रैवल मार्केट के अंदर। ये बात यहाँ पे गलत हो जाती है, तमिलनाडु नहीं है, क्या होगा, केरला होगा। और उनको इसलिए यह अवार्ड दिया गया क्योंकि स्ट्रीट टूरिज्म प्रोजेक्ट के अंदर वाटर कंजर्वेशन, पानी को बचाने के बारे में जो है वो अलग अलग जो स्टेप हैं वो लिए गए। और ये one of its kind initiative था पूरे वर्ल्ड के अंदर जो पानी को बचाने के लिए स्ट्रीट टूरिज्म प्रोजेक्ट के अंदर लिया गया। और स्ट्रीट का बेसिकली मतलब क्या है, एस का मतलब यहाँ पे सस्टेनेबल है, टी का मतलब है टेंजिबल मतलब छुआ जा सके, आर का मतलब है रिस्पॉन्सिबल, ई का मतलब है एक्सपेरिमेंटल, ई का मतलब है एथनिक और टी का मतलब है टूरिज्म हब। इसका मतलब थर्ड स्टेटमेंट तो गलत होगी, तो आंसर क्या होगा, बोथ वन एंड टू। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Who has recently received the honorary Brazilian citizenship? किसको ब्राजील की सिटीजनशिप जो है वो ऑनरेरी तौर पे दी गई है, क्योंकि अभी जो है वो 2022 की ब्राजीलियन ग्रैंड प्रिक्स जो है वो होने वाली है। तो ब्राजीलियन ग्रैंड प्रिक्स से पहले लुइस हैमिल्टन को जो है वो ये ऑनरेरी सिटीजनशिप जो है वो दी गई है। तो लुइस हैमिल्टन एक जो है वो British formula one racing driver हैं और उनको ब्राजीलियन सिटीजनशिप जो है वो दी गई है कैपिटल ब्राजीलिया के अंदर। और लुइस हैमिल्टन जो है वो सेवन टाइम वर्ल्ड चैंपियन है, उनको ये ब्राजीलियन सिटीजनशिप जो है वो ब्राजीलियन ग्रैंड प्रिक्स से पहले जो है वो दी गई है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन सी कंट्रीज जो हैं वो रिमूव कर दी गई हैं United State currency monitoring list में से? एक तो इटली को रिमूव कर दिया है, एक मैक्सिको को भी रिमूव कर दिया है, थाईलैंड, इंडिया और वियतनाम को भी रिमूव कर दिया है। तो ऑल वन टू थ्री होगा, मतलब टोटल पांच कंट्रीज को इस लिस्ट में से निकाल दिया गया है, जो कि एक अच्छी बात है क्योंकि एक यूनाइटेड स्टेट्स का डिपार्टमेंट है यूएस डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी, उसने India, Mexico, Italy, Thailand and Vietnam, इन पांच कंट्रीज को अपनी लिस्ट में से निकाल दिया और इंडिया इस लिस्ट में दो साल से था। और यूएस सेक्रेटरी की एक मीटिंग हुई है क्योंकि यूएस सेक्रेटरी ऑफ ट्रेजरी जो जेनेट येलन हैं वो इंडिया आई थी न्यू दिल्ली के अंदर और उन्होंने फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन से ये बात की, उसके बाद से ये डिसीजन जो है वो बेसिकली लिया गया। और इसका मतलब ये होता है कि जो यूएस डिपार्टमेंट ऑफ ट्रेजरी है वो खास तरह से निगाह रखता है कि कौन सी करेंसी प्रैक्टिसेस उस कंट्री के अंदर चल रही हैं, कौन से स्टेप जो है वो मैक्रो लेवल पे मतलब जो कंट्री टू कंट्री वो लिए गए हैं, कितना को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये सारी चीज़ों के ऊपर निगाह जो है वो रखी जाती है। अभी भी सात कंट्रीज जो हैं वो इसके अंदर हैं, जैसे चाइना हो गया, जापान हो गया, कोरिया हो गया, Germany, Malaysia, Singapore and Taiwan, ये सातों कंट्री जो है अभी भी इस लिस्ट के अंदर शामिल है।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। फूड आउटलुक एक रिपोर्ट है जो कि एक बाई एनुअल रिपोर्ट है ग्लोबल फूड मार्केट के ऊपर, जो कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से रिलीज की गई। इसके according world food import bill जो है वो बढ़ गए हैं। वर्ल्ड फूड इंपोर्ट बिल जो है वो बढ़ गए हैं। कितने अमाउंट तक जो है वो हो चुके हैं 2022 में? ये हो चुके हैं लगभग दो ट्रिलियन डॉलर के। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो याद रखना है लगभग दो trillion, otherwise exact amount 1.94 trillion dollar है और ये पिछले साल की तुलना में मतलब 2021 की तुलना में 10 परसेंट जो है वो बढ़ चुका है। और इसके अकॉर्डिंग आप ये भी कह सकते हो कि एक तो हायर इनकम नेशंस जो हैं वो सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है क्योंकि वो बल्क में फूड जो है वो इंपोर्ट करते हैं, और कई कारण ये भी मानते हैं कि प्राइजेस बढ़ चुके हैं चीज़ों के, जिसके कारण ये अमाउंट जो है वो आपको क्या लग रहा है, ज़्यादा लग रहा है, लेकिन इसमें वॉल्यूम भी जो है वो भी बढ़ा है। तो इसका मतलब तीनों चीज़ें कारण हैं। एक तो हाई इनकम नेशंस जो हैं वो ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं फूड का, सेकंड प्राइजेस बढ़ गए हैं तो अमाउंट बढ़ गई है, और तीसरा वॉल्यूम भी जो है वो काफ़ी लेवल पे बढ़ चुका है। तो इस चीज़ को हमें ध्यान से देखना होगा कि फूड इंपोर्ट बिल जो है वो इतना ना इंक्रीज हो। अगर इंपोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़ेगा तो इसका मतलब प्रोडक्शन को भी उतने ही लेवल पे बढ़ाना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर आएंगे। वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट जो है वो रिलीज की गई नवंबर 2022 में, जिसके अकॉर्डिंग ये बताया गया कि इंडिया को हर साल इतना पैसा खर्च करने की ज़रूरत है अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर, ताकि अर्बन पॉपुलेशन जो बढ़ रही है उसकी नीड्स को सेटिस्फाई किया जा सके। और ये टोटल अमाउंट है 55 बिलियन डॉलर। तो आंसर क्या होगा इसका? चार होगा। तो इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडिया अगर 840 बिलियन डॉलर 15 साल के अंदर इन्वेस्ट करता है 2036 तक, तो इंडिया जो है वो अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर की नीड को पूरा कर सकता है, उनकी पॉपुलेशन को सेटिस्फाई कर सकता है। और ऑन एन एवरेज अगर लगाएंगे तो ये 55 बिलियन डॉलर आएगा हर साल अगले 15 साल तक जो इंडिया ने इन्वेस्ट करना है। और इस रिपोर्ट का नाम है financing India urban infrastructure needs. और अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। According to the United Nation World Population Prospectus 2022, तो याद रखना है यूनाइटेड नेशन की तरफ से एक रिपोर्ट दी गई है वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस 2022, जो कि एक ग्लोबल पॉपुलेशन के बारे में बताती है। और उन्होंने बताया है कि 15 नवंबर तक जो है वो वर्ल्ड पॉपुलेशन कितनी हो जाएगी, 8 बिलियन तक हो जाएगी। और इंडिया जो है वो वर्ल्ड का सबसे मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री बन जाएगा कौन से ईयर तक, 2023 तक। तो इसका मतलब आंसर यहाँ से क्लियर है कि क्या होगा, दो होगा। तो अगर हम वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस देखें जिसमें वर्ल्ड पॉपुलेशन बताया गया है पूरा का पूरा, ये वर्ल्ड पॉपुलेशन डे को सम्मानित भी करता है। 11 जुलाई 2022 को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे जो है वो बेसिकली मनाया जाता है। और साथ ही साथ वर्ल्ड पॉपुलेशन जो है वो आठवें बिलियन बच्चे को जो है वो स्वीकार भी करता है, मतलब उसका welcome करता है पूरे वर्ल्ड के अंदर। आठ बिलियंथ बच्चा जो है वो पैदा हुआ।
और यूनाइटेड नेशन का मोस्ट रिसेंट एस्टिमेटेड देखें तो 8.5 बिलियन वो कहते हैं कि पॉपुलेशन हो जाएगी, लगभग 850 करोड़ हो जाएगी 2030 तक, और 9.7 बिलियन हो जाएगी, मतलब 970 करोड़ हो सकती है 2050 तक। लेकिन इंडिया 2023 में मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री होगा पूरे वर्ल्ड का। अगले क्वेश्चन में आते हैं, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन रिसेंटली एक रिपोर्ट रिलीज करती है state of the climate in Asia. सिर्फ एशिया का जो क्लाइमेट है, एशिया की जो कंट्रीज हैं वो क्लाइमेट के बारे में या क्लाइमेट के अंदर कितना अपना सहयोग दे रही हैं उसके बारे में बताया हुआ है। और उसमें कई तथ्य सामने निकल के आए हैं कि एशियन रीजन जो है वो सबसे ज़्यादा गर्म रहा या गर्म हो रहा है बहुत ही तेज़ी से ग्लोबल एवरेज के मुकाबले, मतलब यहाँ पे सबसे ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग है। उसका एक कारण आप ये भी मान सकते हो कि एशिया मैक्सिमली अभी डेवलपिंग स्टेज में है, तो डेवलपिंग स्टेज में है जिसमें चाइना है, इंडिया है, जिसमें कार्बन एमिशन जो है वो ज़्यादा है, जिसके कारण जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हो कि बाकी पूरे ग्लोबल एवरेज के मुकाबले एशियन रीजन जो है वो ज़्यादा वार्म है। और ये रिपोर्ट किसकी तरफ से दी गई है? ये वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से ये रिपोर्ट दी गई है। तो आपने याद रखना है इसमें सहयोग जो है वो साथ में दिया है यूनाइटेड नेशन की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम क्या है, ई एस सी ए पी। इसका मतलब है Economic and Social Commission for Asia and Pacific. तो इन्होंने साथ में सहयोग दिया है। और साथ ही साथ ये रिपोर्ट पब्लिश की गई है सी ओ पी ट्वेंटी सेवन के अंदर, जो कि क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस थी, जो कि कहाँ पे हुई है, इजिप्ट के अंदर। और इसमें ये बताया गया है स्पेशली कि जो ग्लोबल लेवल है वार्मिंग का, गर्म होने का, वो इतना ज़्यादा नहीं है जितना एशियन रीजन का सबसे ज़्यादा है। और एशियन रीजन में ही सबसे ज़्यादा फ्लड्स भी देखे गए हैं, सबसे ज़्यादा ड्रॉट्स भी देखे गए हैं, और बहुत सी कंट्रीज़ इसके ऊपर पैसा भी जो है वो खर्च नहीं कर रही हैं क्लाइमेट को ठीक करने के लिए, और नुकसान हो रहा है। लाइक 35 बिलियन डॉलर का पूरे एशियन रीजन को नुकसान हुआ है 2021 के अंदर, जिसमें 7.5 बिलियन डॉलर सिर्फ जो है वो कौन सी कंट्री का है, इंडिया का है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। According to the 2022 mid year trends report, एक मिड ईयर ट्रेंड रिपोर्ट है, मतलब साल में दो बार आएगी ये रिपोर्ट, जो कि United Nation High Commissioner for Refugees की तरफ से दी गई है कि लगभग इतने लोग जो हैं उनको जानबूझ के या फोर्सिबली जो है वो निकाला गया है पूरे वर्ल्ड में, मतलब अपनी अपनी कंट्री से जो है वो उनको निकाला गया है। और ये पूरे ग्लोब का डाटा है और ये 103 मिलियन लोग हैं, मतलब लगभग 100 मिलियन लोग जो हैं वो फोर्सिबली डिस्प्लेस हुए हैं एक जगह से दूसरी जगह। और 2021 के मुकाबले अगर हम माने तो ये 15% इंक्रीज है, मतलब लगभग 13.6 मिलियन जो लोग हैं वो ज़्यादा निकाले गए हैं। और ये भी एक डाटा सामने है कि अपनी ही कंट्री से ज़्यादा फोर्सिबली निकाले गए हैं। और बिगेस्ट प्रपोर्शन जो है ये 1979-80 में आया था, उसके बाद से अब तक का सबसे बड़ा प्रपोर्शन है जो कि अपनी कंट्री से फोर्सबली निकाले गए हैं। और ये डाटा क्योंकि मिड ईयर ट्रेंड है, इसका मतलब ये 1 जनवरी से लेके ये 30 जून तक का डाटा है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
Knight Frank data centre report के अकॉर्डिंग जो कि नवंबर 2022 में रिलीज हुई, उसके according largest data centre markets India के अंदर कौन से हैं और वो एशिया पैसिफिक रीजन में भी शामिल किए गए हैं शहर। और इंडिया में लार्जेस्ट डाटा सेंटर जो मार्केट्स हैं वो नई दिल्ली है, चेन्नई है और हैदराबाद है। तो आंसर क्या होगा इसका? ऑल वन टू थ्री। तो ये report Knight Frank data centre की तरफ से दी गई है, ये क्वार्टर थ्री रिपोर्ट है और ये एशिया पैसिफिक रीजन के अंदर है और इसमें तीन इंडिया के शहर जो हैं वो सबसे बड़े डाटा सेंटर मार्केट में शामिल किए गए हैं। टोटल नौ शहर जो है वो इसमें शामिल किए गए हैं, जिसमें पहले नंबर पे है ओसाका, जापान का शहर है। फिर आता है मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया का, जकार्ता इंडोनेशिया का, मनीला फिलीपींस का, हैनोई वियतनाम का, ताइपाई ताइवान का और फिर आते हैं तीन शहर इंडिया के, हैदराबाद, नई दिल्ली और चेन्नई। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, कौन सी स्टेटमेंट इसमें से करेक्ट है अगर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का हम बाली दौरा देखें, इंडोनेशिया का दौरा देखें नवंबर 2022 में। ये दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पूरे साल का, याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एक बार पढ़ लेते हैं। नरेंद्र मोदी जी ऑफिशियली जाते हैं बाली इंडोनेशिया में सेवनटीन्थ जी ट्वेंटी समिट अटेंड करने। ये नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। जी ट्वेंटी समिट वहां पे हुई, इंडोनेशियन प्रेसिडेंसी के अंडर हुई, जिसका थीम क्या था? रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर। तो इसका मतलब आंसर क्या होगा इसका? ए तो यहाँ पे सही है। लेकिन आपने ये भी याद रखना है कि जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी इंडिया एक दिसंबर 2022 से ले चुका है। इससे पहले इंडोनेशिया के पास थी, लेकिन अब इंडिया के पास ये प्रेसिडेंसी जो है वो आ चुकी है और इंडिया जो है वो एटीन्थ जी ट्वेंटी समिट होस्ट करेगा नई दिल्ली के अंदर और ये नौ से दस सितंबर के बीच में करेगा। और आपने याद रखना है कि इसका थीम क्या है? One earth one family one future. One earth one family one future, या फिर इसको वासुदेवा कुटुंबकम भी आप लिख सकते हैं। और इस समिट के दौरान वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की अट्ठाईसवीं ट्रेड मॉनिटरिंग रिपोर्ट भी जो है वो पेश की गई। मैंने आपको स्टार्टिंग में पहले क्वेश्चन के अंदर ही बताया था। और जी ट्वेंटी नेशंस ने एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस के बारे में बताया जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़ाई गई फूड एंड फर्टिलाइज़र के ऊपर मई और अक्टूबर के महीने में। तो ये भी जो है वो बात जो है वो बिल्कुल सही है। Next, Indonesia just energy transition partnership की गई जो कि जी सेवन कंट्रीज के साथ की है इंडोनेशिया ने, ताकि इंडोनेशिया को डीकार्बनाइज किया जाए, उसमें कार्बन एमिशन को हम कम कर सकें। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट जो निर्णय इंडोनेशिया की तरफ से लिया गया कि कोल पावर्ड इकोनॉमी है तो उसको हम क्या करें, डीकार्बनाइज करें, हम हाइड्रोजन एनर्जी लेके आएँ, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लेके आएँ, तो ये चीज़ें हमें करनी होंगी। तो इसका मतलब ये बात भी बिल्कुल सही है। तो आंसर यहाँ से क्लियर है, ऑल एबीसी होगा क्योंकि सारी की सारी स्टेटमेंट सही हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। इंडियन नेवी शिप का नाम बताना है जिसने सी स्वॉट टू एक्सरसाइज के अंदर पार्टिसिपेट किया है, जो कि एक combined maritime forces led focused operation है टेररिज्म को रोकने के लिए, नारकोटिक्स या ड्रग्स को ट्रेड रोकने के लिए, या फिर स्मगलिंग जो प्रैक्टिसेस होती हैं समुद्र का यूज करके उसको रोकने के लिए। तो इसका नाम ही है सी स्वॉट टू, मतलब हमें समुद्र से होने वाली इलीगल एक्टिविटीज़ को रोकना है, चाहे वो किसी भी तरह की है।
और इंडियन नेवी शिप त्रिकंड ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया है। तो याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये कहाँ पे हुई है? नॉर्थ वेस्ट अरेबियन सी में ये एक्सरसाइज हुई है, टेररिज्म को रोकने के लिए, नारकोटिक्स ट्रेड को रोकने के लिए और साथ ही साथ स्मगलिंग को रोकने के लिए समुद्र के रास्ते। और इंडियन नेवी का जो long range maritime patrol aircraft है उसने भी इसके अंदर पार्टिसिपेट किया है। तो इंडिया की ये एक एफर्ट है या इंडियन नेवी की एक एफर्ट है जिसके अंदर हम समुद्र को सही तरीके से यूज़ किया जा सके, उसकी सिक्योरिटी को बढ़ाया जा सके, या फिर प्राइम मिनिस्टर का जो सागर मिशन है उसको हम अच्छे से निभा सकें, उसके लिए ये सारी चीज़ें जो है वो की जा रही हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन से पॉइंट इनकरेक्ट है इनमें से? अगर हम United Nation framework convention on climate change की जो सी ओ पी 27 मीटिंग है जो शर्म अल शेख में हुई इजिप्ट के अंदर, उसके बारे में है, तो एक बार देख लेते हैं। तो एक coalition for disaster resilient infrastructure जो ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने एक इंफ्रास्ट्रक्चर रेजिलियंस एक्सेलरेटर फंड बनाया है ताकि क्लाइमेट रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जा सके। तो एक मल्टी पार्टनर ट्रस्ट फंड जो है वो बनाया गया है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। नेक्स्ट है लार्सन एंड ट्यूब्रो ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है Egyptian sugar and integrated industries company के साथ। ये सी ओ पी 27 के चलते हुए साइन किया गया। ये बात थोड़ी सी गलत है यहाँ पे क्योंकि ये एल एन टी नहीं है, ये एक नई कंपनी है प्राज इंडस्ट्रीज लिमिटेड। तो प्राज इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने ये साइन किया है और ये इंडिया का बहुत ही फेमस इंडस्ट्रियल बायोटेक कंपनी है जिसने Egyptian sugar and integrated industries company के साथ सी ओ पी 27 में एग्रीमेंट साइन किया। फिर दो कंट्रीज इंडिया और स्वीडन ने लीड आईटी समिट को होस्ट किया है, दोनों ने मिलकर सी ओ पी 27 में जो कि शर्म अल शेख इजिप्ट में हुई है, ये भी बात बिल्कुल सही है। और एक टूल बॉक्स ऑफ सॉल्यूशंस निकाला गया है अर्बन डीकार्बनाइजेशन का, मतलब कुछ ऐसी चीज़ें बताई गई हैं जिससे हम अर्बन एरिया को डीकार्बनाइज कर सकते हैं क्योंकि मैक्सिमम कार्बनाइजेशन जो है वो यहीं पे है अर्बन एरिया में। सी ओ पी 27 में ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने लॉन्च किया और चार और भी ऑर्गेनाइजेशन इनके साथ थी। और इंडिया ने स्पेशली कहा है कि हम एक कार्बन को कम करेंगे, लाइक कार्बन सिंक का काम करेंगे, कार्बन को अब्जॉर्ब करेंगे, 2.5 से लेके 3 बिलियन तक जो है वो हम कार्बन डाइऑक्साइड को कम कर देंगे 2030 तक। ये इंडिया ने निर्णय जो है वो इसके अंदर लिया है। ये बात भी बिल्कुल सही है। तो एक ही स्टेटमेंट गलत है, वो कौन सी है? सेकेंड। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है वो इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है जिसके कारण हमारा global annual gross domestic product जो है वो 3.8% तक कम हो, कम हो सकता है। कौन से ईयर तक? 2050 तक। तो आंसर क्या होगा? एक होगा। क्वेश्चन स्टैटिक है, स्लाइड से इसको याद रखें। और अगर सिचुएशन ऐसे ही रही कि जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है वो इसी तरह से जो है वो बढ़ता रहा तो जीडीपी और भी कम हो जाएगी। इवन वो 3.4 ट्रिलियन डॉलर तक जो है वो कम हो सकती है हर साल, जिसके कारण 24 मिलियन लोग हर साल जो है वो गरीबी के अंदर धकेल दिए जाएंगे। तो बहुत बड़ा डाटा है, तो हमें अलग-अलग बीमारियों से जूझना होगा और हमें जो है वो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के ऊपर फोकस करना होगा ताकि कोई भी वायरस, कोई भी चीज़ जो है वो हमें इफेक्ट ना करे। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
November 2022 में कतर एनर्जी ने एक एग्रीमेंट साइन किया है जो कि वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट गैस सप्लाई डील है 27 साल के लिए। कौन सी कंट्री के साथ साइन हुआ है ये? चाइना के साथ। तो आंसर यहाँ पे क्या होगा? चार होगा। तो याद रखना है कतर एनर्जी ने 27 साल का natural gas supply deal sign किया है चाइना के साथ, जो कि लॉन्गेस्ट एवर जो एग्रीमेंट है जो कि 27 साल के लिए किया गया है। और ये एशिया के साथ उनकी टाइज को और भी मजबूत करता है, जबकि यूरोप जो है उसमें एनर्जी सप्लाईज की प्रॉब्लम है क्योंकि यूक्रेन और रशिया की ऑलरेडी वॉर जो है वो चल रही है। तो China petroleum and chemical corporation जो है वो चार million ton of liquefied natural gas जो है वो हर साल रिसीव करेगी। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। टाइम्स हायर एजुकेशन के अकॉर्डिंग जो ट्वेल्थ एडिशन आया है ग्लोबल एम्प्लॉयबिलिटी यूनिवर्सिटी रैंकिंग के अंदर, मतलब जो यूनिवर्सिटीज़ बहुत ही अच्छी हैं और उसमें एम्प्लॉयबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है, मतलब उनकी प्लेसमेंट बहुत ही अच्छी है 2022-23 के डाटा के अकॉर्डिंग कौन सी यूनिवर्सिटी इंडिया में से हाईएस्ट रैंक पे है? अगर हम ग्लोबल रैंक देखें तो उसका ट्वेंटी एट्थ है, अदरवाइज वो इंडिया में हाईएस्ट रैंक पे है। तो आपको पता होना चाहिए टोटल सात यूनिवर्सिटीज ढाई सौ यूनिवर्सिटी में हैं, मतलब टोटल 250 यूनिवर्सिटी इस रैंकिंग के अंदर आंकी गई हैं, जिसमें से सात जो है वो इंडियन यूनिवर्सिटीज़ हैं, जिसमें टॉप कौन सा करता है? आईआईटी दिल्ली करता है इंडिया में से, अदरवाइज ग्लोबल रैंक जो है वो उसका ट्वेंटी एट्थ है। और आईआईटी दिल्ली अगर टॉप 50 में देखें मात्र एक ही इंस्टीट्यूट है, लेकिन अगर 100 इंस्टीट्यूट्स को देखें तो उसमें तीन आ जाएंगे। एक तो आईआईटी दिल्ली आ गया आपके पास, फिर दूसरे नंबर पे आपके पास आ जाएगा इसके बाद आईआईसी बेंगलुरु, आईआईएससी बेंगलुरु, फिर आ जाएगा आईआईटी बॉम्बे। तो ये तीन हमारे पास इंस्टीट्यूट टॉप 100 में शामिल है। तो आईआईटी दिल्ली का जो ग्लोबल रैंक है वो हम पहले ही बात कर चुके हैं, ट्वेंटी एट्थ है। आईआईएससी बेंगलुरु का जो रैंक है वो फिफ्टी एट्थ है और आईआईटी बॉम्बे का जो रैंक है वो सेवेंटी सेकेंड रैंक है। और ये टॉप 100 में तीन इंस्टीट्यूट जो है वो शामिल हैं। लेकिन अगर वर्ल्ड का ग्लोबल एम्प्लॉयबिलिटी यूनिवर्सिटी रैंकिंग में बेस्ट इंस्टीट्यूट देखें तो वो एमआईटी होगा, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में है, वो टॉप करता है इसके अंदर। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडिकेटर्स 2021 की रिपोर्ट देखें, जिसको कि विपो ऑर्गेनाइजेशन ने पब्लिश किया है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से। तो उन्होंने बताया कि जो ग्लोबल इनोवेटर्स हैं, जो अलग अलग इनोवेशन करते रहते हैं, उन्होंने कितनी पेटेंट एप्लीकेशंस फाइल की हैं 2021 में। अगर हम 2020 के डाटा के साथ कंपेयर करें तो ये इंक्रीज है 3.6% का, तो बहुत ही अच्छा मतलब यहाँ पे एक सामने आया है डाटा। और ये लगभग 3.4 मिलियन पेटेंट एप्लीकेशन जो है वो फाइल हुई हैं 2021 के अंदर। चार जो है वो इसका आंसर होगा और इसका मतलब इनोवेटिव आइडियाज़ जो है वो और भी सामने जो है वो तेज़ी से आ रहे हैं। तो 2020 के मुकाबले लगभग साढ़े तीन परसेंट का जो है वो चेंज यहाँ पे देखा गया है। और सबसे ज़्यादा जो कॉन्टिनेंट है या एरिया है वो कौन सा है? एशिया का है पूरे वर्ल्ड में, जिसने 67.6% मतलब लगभग अट्ठासठ परसेंट जो है वो एप्लीकेशन पूरे वर्ल्ड में रिसीव की हैं। बहुत इंपॉर्टेंट।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। एक ज्वाइंट पब्लिकेशन है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की और United State Centre for Disease Control and Prevention की कि कितने बच्चे जो है वो मीजल वैक्सीन को मिस कर गए हैं कोविड नाइन्टीन के चलते हुए 2021 में। तो ये बहुत ही एक बड़ा कंसर्न है कितने बच्चों को मीजल वैक्सीन नहीं मिली, और ये जो डाटा है वो है 40 मिलियन का। तो आंसर क्या होगा? 4 होगा, क्योंकि 25 मिलियन बच्चे तो ऐसे हैं जिनको फर्स्ट डोज ही नहीं मिली और लगभग 15 मिलियन, 15 मिलियन बच्चे ऐसे हैं जो कि अपनी दूसरी डोज जो है वो मिस कर चुके हैं कोविड नाइन्टीन के चलते हुए। एक मेजर कंसर्न जो है वो सामने आया है और एक बहुत ही आप कह सकते हो हम पीछे चले गए हैं मीजल्स को ख़त्म करने की दिशा की ओर। तो 40 मिलियन बच्चे कोविड नाइन्टीन के चलते हुए मीजल डोज जो है वो मिस कर चुके हैं। तो ये थे हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs. तो इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आप हमारे हर प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन और टेलीग्राम चैनल। हर ऑफिशियल चीज़ जो है वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक से ज्वाइन कर लें। Like, share and subscribe. Thank you guys, take care and bye bye.